आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी को जान के खुशी होगी, एक और discovery परिवार की बिटिया रानी जिसने ज़िले को टॉप किया है। जी हाँ, 97.40 जिस बच्ची के आए हैं, अपने परिवार का नाम रोशन किया है, school का नाम रोशन किया है। इस पूरे परिवार को, इस बच्ची को बहुत बहुत बधाइयाँ, क्योंकि ये बच्ची एक प्रेरणा स्रोत है उन सभी बच्चों के लिए जो इस साल क्लास ट्वेल्थ देंगे या बोर्ड का एग्ज़ाम देंगे। तो आइए बातचीत करते हैं divyanshi सोनी से, जो बनी है इस साल की चैंपियन। तो दिव्यांशी बेटा, सबसे पहले आप ये बताएँ सभी को कि जब आपको रिजल्ट का पता चला तो आपको कैसा फील हो रहा था और कैसा माहौल हो गया था घर का?
सर, जैसे ही मुझे रिज़ल्ट का पता चला तो मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो गई और नर्वस बहुत थी क्योंकि मैंने मेहनत करी थी पर उतना कॉन्फिडेंस नहीं था कि मैं कर पाऊँगी या नहीं। पर जैसे ही मुझे पता चला कि मेरी परसेंटेज मेरे मुताबिक अनुसार आ गई है तो मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गई और मैं इतनी ज़्यादा सेटिस्फाई थी कि मेरे घर वाले और सब मेरी परसेंटेज को देख के बहुत खुश हुए और मैं भी बहुत खुश थी।
खुशी का ठिकाना नहीं रहता, बच्चे को खुशी होती है उस तरह घर वालों को रहती है और होनी भी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि 97.40 लाना कोई बच्चों का खेल नहीं है। इसी कड़ी में बेटा मैं पूछना चाहूँगा कि जो अभी छोटे बच्चे हैं, जूनियर हैं, जो अभी क्लास ट्वेल्थ में आएंगे, टेंथ में आएंगे, तो वो किस तरीके से पढ़ाई करें, किस तरीके से बोर्ड में अच्छा स्कोर कर सकते हैं आपकी तरह, तो आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे?
तो सबसे पहले मैं उन मेरे जो जूनियर्स हैं उनको ये कहना चाहूँगी कि कंसिस्टेंसी रखें। कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी होती है। अगर आप नहीं पढ़ते हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है। चाहे आप एक घंटे पढ़ें पर वो डेली पढ़ना बहुत ज़रूरी है। एक घंटे की पढ़ाई भी आपको आगे जाके छः घंटे का रिज़ल्ट देती है। और अपना रिवीज़न करें। रिवीज़न जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है। आप लॉन्ग टर्म के लिए अपनी चीज़ों को याद रख पाएंगे। और स्मार्ट वर्क तो बहुत ज़रूरी है। Hard work is key of success हमें पता है, पर smart work is very necessary to handle the success, क्योंकि अगर हम स्मार्ट वर्क करते हैं तो वो हमें आगे लॉन्ग टर्म में हमारी हार्ड वर्क को जारी रखने के लिए मदद करता है। तो आप कंसिस्टेंट रहिए और मेहनत करते रहिए, आप अपने टारगेट को ज़रूर अचीव करेंगे।
बिल्कुल, दिव्यांशी ने कहा do your best leave the rest. It means लगातार पढ़िए, रेगुलर पढ़िए, डेली school जाइए, डाउट सोल्यूशन कीजिए, प्रीवियस के क्वेश्चन सिर्फ कीजिए कंप्लीट, मॉडल पेपर कीजिए, ऊपर वाले पे भरोसा रखिए। और मैं आज दिव्यांशी के यहाँ पर आया हुआ हूँ। मेरे लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, आ, दिव्यांशी के अंकल हैं, चाचा जी हैं, एक जॉइंट फैमिली में रहते हैं, बहुत अच्छा माहौल रहता है जॉइंट फैमिली में। दादाजी हैं और उनके बाद दिव्यांशी के पिताजी हैं, मम्मी हैं, तो सभी यहाँ पर हम लोग हैं और बहुत खुशी का माहौल है। चलिए देखते हैं, दो दो शब्द हम लोग सुनते हैं कि इस खुशी के अवसर पर क्या कहना चाहता है परिवार। सबसे पहले अंकल जी से।
फर्स्ट ऑफ ऑल मैं तो ये बताना चाहूँगा कि हम पूरी तरह से इंश्योर थे कि दिव्यांशी जो हमारा बेटा है, ये निश्चित रूप से इतना बढ़िया परफॉर्म करेगा। हमें इस पर कोई डाउट नहीं था, क्योंकि इसकी जो प्रीवियस क्लासेस में जो रिजल्ट्स रहे हैं, टेंथ में भी इसने 95 परसेंट बनाई है और अभी प्रेजेंट में ट्वेल्थ में भी जिस प्रकार से इसने अपना रिजल्ट और परफॉर्मेंस दी है, तो हम पूरी तरह से इंश्योर हैं कि एक दिन ये यूपीएससी में निकल जाएगी, फर्स्ट अटेम्प्ट में यूपीएससी को क्लियर कर लेगी। हम पूरी तरह से इंश्योर हैं और उससे भी ज़्यादा हम जो है school मैनेजमेंट, हमारे प्रिंसिपल सर और school मैनेजमेंट को मैं बहुत बहुत थैंक्स दूंगा कि उनकी भी जो है मैनेजमेंट बहुत अच्छा रहा, school का एटमॉस्फेयर, एनवायरनमेंट बहुत शानदार रहा और उसी का परिणाम है कि discovery school ने जो है इस बार अपना परचम एक बार पुनः लहराया है। Thank you for this.
हाँ सर, मैं मतलब दिव्यांशी जो हमारी बिटिया है, इसने बहुत अच्छा नाम रोशन किया है और ये शुरू से ही बहुत होशियार बच्ची थी और जब से इसने discovery school में एडमिशन लिया है और भी ज़्यादा इसने ये मतलब खूब आगे बढ़ गई और जो हमारे प्रिंसिपल साहब हैं और जो जितने भी गुरुजन साहब हैं, उनके आशीर्वाद से आज ये बच्ची इतने अच्छे मुकाम के ऊपर पहुंची है। गुरुजनों ने इसको बहुत अच्छी मेहनत करवाई है और मैं आपको सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ।
हमारी बेटी दिव्यांशी ने अच्छा नाम किया है। हम तो यही चाहते हैं कि वो बहुत आगे बढ़े और अपने दादाजी का नाम रोशन करे और इस परिवार का नाम रोशन करे। बस यही कहना चाहता हूँ।
तो आपने देखा, अब पूरे परिवार में खुशी की लहर है, बच्चे ने नाम रोशन किया है। इसका एक वाक्य इसके अंकल जी ने बताया, आप देखना एक टॉपर किस तरीके से पढ़ाई करता है। इन्होंने बताया कि जब पूरा परिवार सो जाता था तो बच्ची को टेंशन रहती थी, अगर मैं इस रूम में पढ़ूँ तो लाइट ऑन रहेगी, ऑन रहेगी तो मेरे परिवारजन सो नहीं पाएंगे। तो दिव्यांशी क्या करती थी, किचन में जाकर लाइट ऑन करके और जो किचन की स्लिप होती है जिस पर चपातियाँ कभी बेली जाती हैं और विभिन्न टाइप के काम किए जाते हैं, उस पर किताब कॉपी रखकर रात को दो दो बजे तक पढ़ाई करती थी। ये प्रेरणा स्रोत है। बिना परिवार को डिस्टर्ब किए किचन में खड़े होकर स्लिप के ऊपर बुक्स रख के इसने पढ़ाई की है और उसी का परिणाम है इसने बोर्ड के अंदर परचम लहरा दिया है। तो पूरे discovery परिवार की तरफ से इसको पुनः उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं। जो इसका लक्ष्य है उसे जल्द से जल्द हासिल करे, ये हमारा आशीर्वाद इसके साथ है। आपका हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.